नमस्कार मित्रों, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आप बेहद खास कार्यक्रम अक्षय तृतीया पर स्पेशल। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. 25 और 26 ये दो तारीख अप्रैल की। काफ़ी समय है अभी आपके पास जीवन में कुछ विशेष कर गुजरने के लिए, कुछ विशेष पा लेने के लिए। काफ़ी आपके पास समय है कि अक्षय तृतीया को आप कैश कर लें। हमने इस पर, इस विषय पर तीन कार्यक्रम पहले ही कर दिया है। आज अक्षय तृतीया पर हम अक्षय विद्या अर्थात शिक्षा के क्षेत्र में जो हमारे बच्चे हैं, जो हमारे मित्र हैं, शिक्षा जो अभी ग्रहण कर रहे हैं, जो अपने कैरियर के निर्माणाधीन प्रक्रिया से गुजर रहे हैं, उन बच्चों के लिए हम ये कार्यक्रम लेकर के आए हैं कि जब आप अपने कैरियर को संवारने का एक विशेष प्रयास करें तो उस प्रयास के अंतर्गत इस अक्षय तृतीया को आप प्रॉपर तरीके से कैश कर लें। तो इस अक्षय तृतीया 25 तारीख छोड़ दीजिए, 26 तारीख को सुबह जब सूर्योदय हो उसके बाद सोकर उठें और उठकर एक प्रयोग हम आपसे करवाएंगे। उस प्रयोग को करने के बाद आपको यह एहसास होगा कि आपके मस्तिष्क का जो लेवल है, जो आपकी सोच और समझ है, उसमें 20-25% का इजाफा हुआ है। बहुत होता है, 20-25% कम नहीं माना जा सकता। आपको बस केवल ये सोचना है कि आपके जीवन में जो विद्या बुद्धि प्रकृति ने आपको दिया है, महादशाओं के आधार पर जो आप प्राप्त कर रहे हैं, उससे हटकर, उससे बढ़कर कुछ विशेष पाने का एक अवसर इस अक्षय तृतीया प्रकृति आपको देने जा रही है। कैच कर लीजिए, जोड़ लीजिए, खींच लीजिए, पकड़ लीजिए। तो मित्रों, इसको समझने के लिए जो हम उपाय बताएंगे, ये हम उपाय बस थोड़ी ही देर में आप तक पहुंचाने जा रहे हैं। हर विद्यार्थी के लिए जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, नीट की तैयारी कर रहे हैं, आईआईटी की तैयारी कर रहे हैं, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, जुडिशरी की तैयारी कर रहे हैं, पीसीएसजे की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट पीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो यह कार्यक्रम अक्षय तृतीया के दिन तक आप तक जरूर पहुंचना चाहिए। वायरल करिए, अपने दोस्तों को बताइए, सबको बताइए कि यह खास प्रयोग घर बैठे करना है और बस शिद्दत से करना, यार जाएगा क्या। और मैं बार-बार आप लोगों को बताता हूं, अगर हमारे चैनल से आप जुड़े हैं, कि ज्योतिष अंधविश्वास नहीं है। ज्योतिष एक विज्ञान है, एक शोध है, एक सतत चलने वाली प्रक्रिया है, निरंतर आप शोध कर सकते हैं। तो मित्रों, अब हम बताते हैं कि शिक्षा क्षेत्र में अवरोध और बाधा डालने वाले ग्रह आपकी कुंडली में किस स्थान पर बैठ करके आपकी शिक्षा पर प्रभाव डालते हैं, आपकी शिक्षा को प्रभावित करते हैं। सिर्फ दो ग्रह, अकारक शनि और राहु।
अकारक हमने इसलिए कहा क्योंकि शनि कारक होकर के कभी परेशान नहीं करेगा, अकारक होकर परेशान करेगा। एक तो अकारकत्व का दोष कि आपकी कुंडली में भावगत तरीके से वो दूषित है, पीड़ित है, और एक स्वभावतः दोष, शनि जो स्वभाव से अरुचि का कारक है, कर्तव्य से विमुखता का कारक है। अब जैसे बच्चा है, विद्यार्थी है, उसका कर्तव्य क्या है? सिर्फ पढ़ाई करना है, बस, दूसरा काम थोड़ी ना है कि टिकटॉक पे भी लगा रहे, इंस्टाग्राम पे भी लगा रहे, हर जगह लगा रहे। उसका काम, उसका कर्तव्य तो एक है, लेकिन बाकी जगह जो ध्यान जा रहा है उसमें राहु और शनि की भूमिका है। जो ध्यान भटकाया वही शनि और राहु है। तो अब इन्हीं दोनों ग्रहों को पकड़ना। तो भैया इस अक्षय तृतीया आप बस एक छोटा सा प्रयोग अब जो हम बताने जा रहे हैं इसे कर लीजिएगा। एक छोट, बहुत छोटा है, ज़्यादा कुछ न सोचने की आवश्यकता है ना ज़्यादा कुछ समझने की आवश्यकता है, सिर्फ एक ही प्रयोग है। अगर कर ले गए तो समझ लीजिए कि बस अब आप ही आप हैं। और इसमें अब ये नहीं है कि बच्चा आपका बेंगलोर में तैयारी कर रहा है, वहाँ जॉब कर रहा है और साथ ही तैयारी कर रहा है, और मम्मी पटना से करके उसको, हाँ गुड़िया हमने कर लिया है, तुम बस चार दिन के लिए अभी नॉन वेज वगैरह छोड़ देना, समझा दी अम्मी, मम्मी जो है समझा दी। तो उपाय करके छोटा मोटा नहीं, बच्चों को कन्विंस करें, उन्हें जब कुछ समझ में आएगा, जब कुछ मिलेगा तो क्यों नहीं करेंगे। अब आप जब ये कहते हैं कि पत्थर पहन लो तो तुम डॉक्टर बन जाओगे, तो बच्चा तो वहां क्वेश्चन उठाएगा ना कि कैसे पत्थर पहन के डॉक्टर बन जाएंगे। आप समझाओ। तो खैर चलिए अब अक्षय तृतीया पर हम आते हैं। अक्षय तृतीया स्पेशल ये प्रयोग आपको करना है, अक्षय तृतीया के 26 अप्रैल को करना है। सात नीम की पत्ती, सात तुलसी की पत्ती और सात लौंग, सात सात की संख्या में तीन सामग्री। तिथि क्या है? तृतीया। कनेक्शन देखेंगे मजा आएगा। तीनों चीजें हमने जो बताई हैं उनका तासीर कुछ तीखापन लेकर के कड़वाहट के साथ है। नीम की पत्ती कड़वी, तुलसी की पत्ती भी थोड़ा सा तीक्ष्ण स्वाद होता है और लौंग का तो तीक्ष्णता है ही।
<clears throat> नीम औषधीय गुण, सूर्य, ध्यान दीजिएगा, पंचम भाव, एक एक चीज कनेक्ट करेंगे भाई साहब, आहा, उछल के ताली बजाएंगे। नीम आयुर्वेद में सबसे ज्यादा इस प्रकृति में अगर कुछ औषधीय गुण है तो नीम में है। नंबर दो, तुलसी किसी से छुपा नहीं है, तुलसी में कितने औषधीय गुण हैं। फिर से सूर्य, लौंग, काला रंग, तीक्ष्णता, तीक्ष्ण गंध, राहु और शनि दोनों। इन तीनों सामग्रियों को प्रातः स्नान के बाद, 26 अप्रैल को स्नान के बाद इन तीनों सामग्रियों को दाहिनी हथेली में रख लीजिए। ऐसे बंद करिए और आंखों को बंद करिए और मंत्र बोलिए, ओम ह्रीं सरस्वती देव्यै नमः, ओम ह्रीं सरस्वती देव्यै नमः, ओम ह्रीं सरस्वती देव्यै नमः। 26 तारीख को, 26 अप्रैल को सुबह, अक्षय तृतीया के दिन सुबह नहाने के ठीक बाद, जितनी जल्दी कर सकें, दिन निकलने के बाद चाहे जब कर लें, जल्दी से जल्दी कर लें। दोपहर 12 तक कर लीजिएगा, 1 बजे के बाद वैसे भी चतुर्थी लग जाएगी। सुबह सुबह कर लीजिएगा, बहुत आनंद आएगा। ठीक कर, कितनी बार जपना है? 7 बार कर लीजिए, ज़्यादा काहे के लिए, 7 टाइम्स। अब खतरनाक का आइटम, इस सामग्री को क्या खाना है? <laughs> नहीं, बहुत तीखा होता है। <laughs> काहे के लिए खिलाएंगे हम? दोस्त हैं ना आप लोगों के, एस्ट्रो फ्रेंड है, तो दोस्त कभी गलत चीज़ नहीं बोलेगा कि जिससे हमारे दोस्त को तकलीफ हो। ठीक, इस तीन सामग्री को एक पीले रंग के कागज या कपड़े में, जैसे रुमाल, कागज या कपड़े में रख लीजिए और कागज में ही रख लीजिएगा, रुमाल छोड़ दीजिए, टाइम लगेगा पीला रंग का रुमाल कहाँ ढूंढे, कागज सब पढ़ने वाले बच्चों के पास होता है, कागज में रख लीजिए और अपने कॉपी किताब कहीं पर भी बैग में रख लें। जिस दिन सूख जाए, दोनों पत्तियाँ सूख जाएँगी, उस दिन शिवालय पर ले जा करके या किसी भी पौधे आदि के नीचे डाल करके प्रणाम कर लीजिएगा। तुलसी के नीचे भी डाल सकते हैं, घर में तुलसी में डाल दीजिए, केले में डाल दीजिए, नीम के पौधे के नीचे डाल दीजिए, लौंग, तुलसी की पत्ती और नीम की पत्ती, सात सात सात, तीन चीज़ें सात सात की संख्या में। ओम ह्रीं सरस्वती देव्यै नमः, ये मंत्र है, स्क्रीन पे भी चल रहा है। इस मंत्र का जाप करना है, संख्या का बंधन नहीं है। पाँच मिनट दस मिनट कोई दिया हुआ नहीं जलाना है। पूजा स्थान पे बैठकर दाहिने हथेली में रखकर बस इतना सा कर लीजिए और कुछ नहीं करना है। महादिव्य फायदा, महाशुभ फायदा। वायरल कर दीजिएगा इस वीडियो को, हर बच्चे तक पहुंचा दीजिएगा। अक्षय तृतीया बहुत करीब है, हर एक बच्चे के अंदर माँ सरस्वती की कृपा है। हमारे इन प्राकृतिक शक्तियों से उनके अशुभ ग्रह, पीड़ित ग्रह शांत हो, बच्चे का कंसंट्रेशन बने, बच्चा खूब मन लगाकर पढ़े और अपने परिवार का, राष्ट्र का, देश का नाम रोशन करे। हमारी ईश्वर से यही प्रार्थना है। मित्रों, मुलाकात करने के लिए तीन शहरों के नाम निर्धारित, वैसे सारे शहर आ गए लेकिन मार्च में तीन शहर खास तौर पर, अ, अहमदाबाद तेरह चौदह पंद्रह, बीस इक्कीस बाईस बेंगलोर मार्च और सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस मार्च इंदौर। फिलहाल के लिए अपने एस्ट्रो फ्रेंड को अनुमति दीजिएगा, लेकिन आप खुश रहें, हमेशा हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। नमस्कार, श्री कृष्णा, जय श्री राधे।